Hi friends, so Assam university की तरफ से कुछ देर पहले एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन अपलोड किया गया। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, तो मैं इस वीडियो में इस नोटिफिकेशन को लेकर अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इसको। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना एंड चैनल को प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक नहीं किया तो। तो देखिए, कुछ दिन पहले CUET के लिए स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट से नोटिफिकेशन आया था। CUET यानी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, यानी एक ऐसा टेस्ट जिसके ज़रिए से आपको डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में एंट्रेंस देना होगा उनके मतलब सीट्स पाने के लिए, उनमें सीट्स अचीव करने के लिए, ठीक है। तो यही एक टेस्ट जो है ये पीजी एंड यूजी के लिए कॉमन था, पीजी के लिए अलग था। पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन यानी जो आफ्टर ग्रेजुएशन करेंगे, और यूजी यानी अंडर ग्रेजुएशन यानी आफ्टर क्लास ट्वेल्थ जो लोग करेंगे। तो यूजी के लिए क्या था कि आसाम यूनिवर्सिटी में एडमिशन पाने के लिए या फिर आसाम यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए आपको यूजी एग्जामिनेशन नहीं देना पड़ता है, CUET UG नहीं देना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि आसाम यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाता है उनके एफिलिएटेड कॉलेजेस में, ठीक है। लेकिन इस बार जो पीजी एग्जाम होने वाला है उसके लिए आसाम यूनिवर्सिटी की तरफ से ये नोटिफिकेशन दिया गया है कि पीजी एग्जामिनेशन के लिए आपको CUET exam attempt करना मस्ट है। यानी जो स्टूडेंट्स पीजी एग्ज़ाम देंगे उनका ही नाम या फिर उनका ही जो मार्क है उसको कंसीडर किया जाएगा ड्यूरिंग आसाम यूनिवर्सिटी एडमिशन। यानी हो सकता है कि आपने किसी और यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई किया हो, लेकिन आपका मार्क्स जो है वो आसाम यूनिवर्सिटी के लिए मैच हो रहा है, तो आपका जो एडमिशन है वो इसलिए किया जाएगा, मतलब इसके रिगार्डिंग किया जाएगा कि आपने CUET attempt किया या नहीं किया। अगर आपने CUET attempt पहले से नहीं किया और अगर आप सोच रहे हो कि आसाम यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहिए आपको, एंड अगर आपके दिमाग में पहले वाला एक जो कॉन्सेप्ट है जिसमें कहा जाता है कि आसाम यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए कोई भी एग्जामिनेशन देने का ज़रूरत नहीं है, वो हटा दीजिए कॉन्सेप्ट अपने माइंड से, क्योंकि आसाम यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन लेने के लिए अभी आपको एटलीस्ट आपको CUET का एक कैंडिडेट होना पड़ेगा, CUET at least attempt रहना पड़ेगा आपको, तब जाके आप उस से आसाम यूनिवर्सिटी के मतलब सीट आपको मिल सकता है, ठीक है। और कभी-कभी स्टूडेंट्स को लगता है कि आसाम यूनिवर्सिटी में कोई खुद का एंट्रेंस टेस्ट है नहीं एंड आसाम यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट एंट्री मिल जाता है। तो अभी जो डायरेक्ट एंट्री वाला जो चीज़ है उसको दिमाग से हटाइए, आपको एटलीस्ट CUET PG को अटैम्प्ट करना पड़ेगा, फिर जाके आपको CUET में मतलब CUET के ज़रिए से आपको आसाम यूनिवर्सिटी में सीट मिल सकता है, ठीक है। तो प्लीज़ इसको, इस मैसेज को सभी दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि सबको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करके अच्छे से एग्जामिनेशन देना है। किसी भी एग्जाम को आप किसी भी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करके दे सकते हो, वो आपके रिगार्डिंग है, वो आपका, आपके चॉइस में रहेगा। लेकिन आप अगर आप उस यूनिवर्सिटी के रैंक या फिर उस यूनिवर्सिटी के मार्क्स के हिसाब से आपको सीट नहीं मिलता, तो आपका जो नियरेस्ट जो रैंक है या फिर नियरेस्ट मार्क है उसके हिसाब से आपको यूनिवर्सिटी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो एंड प्लीज़ चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो करके रख देना। Thank you.